प्रदेश के किसानों का डाटा एकत्र कर केंद्र सरकार को भेज दिया गया है ताकि केंद्र की योजनाओं का लाभ प्रदेश के किसानों को मिल सके। ये दावा है प्रदेश के कृषि मंत्री सचिन यादव का। मंत्री सचिन यादव ने indore की रेसिडेंसी में ही केंद्र सरकार के कृषि विभाग के जॉइंट सेक्रेटरी अश्विनी कुमार से मुलाकात कर कुछ प्रस्तावों पर चर्चा की। देखिए इस रिपोर्ट में। लंबे समय से प्रदेश के किसान सम्मान निधि से वंचित हैं और इसकी वजह केंद्र सरकार को प्रदेश सरकार का किसानों का डाटा नहीं भेजना है। लेकिन अब प्रदेश के कृषि मंत्री का दावा है कि प्रदेश सरकार ने सभी किसानों का डाटा केंद्र सरकार को भेज दिया है। उम्मीद की जा रही है कि जल्द ही किसानों को केंद्र की सम्मान निधि योजना का लाभ मिलने लगेगा।
देखिए, केंद्र सरकार ने जो योजना लागू करी है आ, उसका जो फॉर्मेट है उसमें आ, किसान के परिवार को एक यूनिट जो है माना गया है और इस तरह का कोई भी डेटा जो है प्रदेश की सरकार के पास नहीं था। हमने पिछले दिनों में हमारे कृषि विभाग और राजस्व विभाग ने मिलकर के जो है वो पूरा डेटा जो है हमने तैयार किया है और वो डेटा हमने बनवा करके जो है केंद्र सरकार को भिजवा दिया है और मुझे उम्मीद है कि केंद्र सरकार अपने वादे के अनुसार जो है हमारे किसान साथियों को लाभ देने का काम करेगी।
कृषि मंत्री के मुताबिक शनिवार को उन्होंने केंद्र सरकार के कृषि विभाग के जॉइंट सेक्रेटरी अश्विनी कुमार से रेसिडेंसी में ही मुलाकात की और प्रदेश को केंद्र की कुछ योजनाओं के दायरे में लाने के लिए कहा।
नहीं, पीएस से नहीं, हम joint secretary government of India से हम अभी हमारी मुलाकात हुई है अश्विनी कुमार जी से और हमने हमारे प्रदेश के जो तीन चार मुद्दे हैं उन मुद्दों पर हमने उनसे चर्चा करी है। अभी हमारा प्रदेश एक भारत सरकार की इन सेटू योजना है, उसमें हमारे प्रदेश का नाम नहीं है। हमने निवेदन करा है कि उसको उसमें शामिल किया जाए और तीन चार और प्रस्ताव जो हैं जो हमारे प्रदेश के किसानों के लिए लाभदायक रहेंगे, वो सारे प्रस्ताव हमने उन पर चर्चा करी है।
कुल मिलाकर प्रदेश सरकार द्वारा केंद्र सरकार को डाटा भेजने के बाद कयास लगाए जा रहे हैं कि प्रदेश में किसानों को मोदी सरकार की किसान सम्मान योजना का लाभ मिलेगा। Bureau report, MP news, Indore.